pmc hindi से जुड़े लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करें।
ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, भद्रं पश्येम अक्षभिर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनूभिः व्यशेम देवहिते यदायुः। ॐ शांति शांति शांतिः। मनुष्य की इच्छाएं एक मधुमक्खी के छत्ते के समान है। जैसे छत्ते में से निकलता हुआ रस शहद, उसका स्वाद चखना, उसको खाना तो हमें बहुत पसंद है, पर अगर समय रहते उस छत्ते से दूरी ना बनाई जाए तो वही छत्ते में रहने वाली मधुमक्खियां आपको काट लेंगी। ठीक उसी प्रकार से हमारी इच्छाओं में से जो खुशी निकल रही है उसे तो हम पाना चाहते हैं, पर समय रहते अगर अपनी इच्छाओं से दूर नहीं होंगे तो वही खुशी हमारी शोक का कारण भी बन सकती है। इच्छाएं बहुत प्रकार की होती हैं। कई इच्छाएं जिसमें हम खुद कुछ अर्जित करना चाहते हैं, खुद पाना चाहते हैं, धन संपत्ति पाना चाहते हैं, या इच्छाएं किसी के स्वास्थ्य के लिए, सुख के लिए, किसी की अच्छी कामना के लिए, जैसे हमारे परिवारजनों के लिए, या इच्छाएं सेवा करने की, किसी की सेवा में जुड़ने की, किसी भी प्रकार की इच्छा हो। पर कभी सोचा है क्या पाना चाहते हैं हम इच्छाओं से, क्या अर्जित करना चाहते हैं इन इच्छाओं को करके, भले ही अपने लिए कुछ पाना हो या सेवा करके कुछ पाना हो, क्या पाना चाहते हैं मैं और आप? वास्तव में इच्छा किसी भी प्रकार की हो, सेवा की इच्छा हो या कुछ चीज पाने की इच्छा हो, उसके पीछे हम ढूंढ रहे हैं तृप्ति, संतोष। पर ऐसा क्यों होता है? एक इच्छा पूरी हुई, थोड़ी सेवा करी, फिर सेवा करते करते सेवा के जो पीछे की पवित्रता है उसको हम भूल जाते हैं और सेवा का जो काम है, जो उसकी वाहवाही है, उसके साथ जुड़ जाते हैं। और ऐसा कब होता है हमें खुद नहीं पता चलता। तो क्या कर सकते हैं कि हम जब भी सेवा करें या कुछ भी करें, उसमें से हम तृप्ति पाएं, या कह लीजिए आंतरिक तृप्ति पाएं। raikva एक बहुत ही साधारण गाड़ी चलाने वाला व्यक्ति, पर असाधारण जिसका आचरण इतना असाधारण कि उसके आचरण ने उसे महात्मा की पदवी दे दी। महात्मा raikva, जिसके बारे में वर्णन किया गया है chandogya upanishad में। आज की कहानी जो वार्तालाप है, एक साधारण गाड़ी चलाने वाला raikva और परम ज्ञानी, परम दानी राजा जानश्रुति। देखते हैं कि उनकी कहानी से क्या मिलता है हमें अपनी आंतरिक तृप्ति को पाने के लिए। तो हमारी भारत भूमि जो साक्षी है महान राजाओं के परोपकार का, जिनकी कहानियां विश्व भर में गाई जाती हैं। राजा जनक, सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र, इतने परोपकारी और धर्मज्ञ राजा जिनसे सीखना चाहो तो भंडार भर के सीख सकते हैं, जो अपने राज्य के लिए उसकी छोटी छोटी जरूरतों को भी देख सकते हैं और राज्य में रहने वाली प्रजा के दुख सुख में जुड़े हुए हैं। ऐसा ही एक और राजा, राजा जानश्रुति। जानश्रुति, जैसे कि हम पहले भी कहते हैं, नाम में उस व्यक्ति का आचरण छुपा होता है। जान यानी कि जानना, श्रुति यानी कि सुनना। जो अपनी प्रजा में जाना सुना जाता है वो राजा जानश्रुति है।
क्यों जाना और सुना जाता है? क्योंकि उसका काम ही ऐसा है। बड़ा ही दयालु और बड़ा ही परोपकारी, अपने राज्य के लोगों की छोटी छोटी जरूरतों को देखने वाला, दान करने वाला। उसने अपने राज्य में बहुत सारी धर्मशालाएं बना रखी थी। क्यों? क्योंकि अगर कोई यात्री आए, कोई ऋषि आए, कोई मुनि आए, कोई भिखारी आए जिसके पास रहने के लिए जगह नहीं है, इन धर्मशालाओं में रुक सके और खाने पीने का भंडार इन धर्मशालाओं में रखना। लोग आते, यात्री आते, जिनको ज़रूरत है वो आते, वहां रुकते, आराम से रहते और बदले में राजा को बहुत सारा आशीर्वाद देते। तो राजा अपने आप में बहुत संतुष्ट और इस काम को करके बहुत खुश होता। लोगों की सेवा करके, उनके छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रख के बहुत खुश होता। एक समय की बात, संध्या का समय, और उस संध्या में सूरज धीरे धीरे अपनी लालिमा को पूरे आसमान में फैला रहा था। आसमान गुलाबी और नारंगी हो रहा था और राजा अपने महल की छत पर एक विश्राम भरे आसन पर बैठा था। राजा किताब पढ़ रहा और साथ में दूध पी रहा। किताब पढ़ते पढ़ते इतना मग्न हो गया कि धीरे धीरे उसकी आंखें बंद होने लगी, मानो कि ध्यान में जा रहा हो। उस ध्यान की अवस्था में उसे आसपास की बहुत सारी ध्वनियां सुनाई देने लगी। ठीक उसी समय पर हंसों का जोड़ा आसमान से उड़ता हुआ राजा के महल की ओर जा रहा था। राजा को उन हंसों की जो मानव बोली है वो सुनाई देने लगी। मानव बोली कैसे सुनाई देने लगी? क्योंकि राजा शांत होने लगा, ध्यान की अवस्था में जाने लगा। और कहते हैं ना, जब ध्यान की अवस्था में जाओ तो सृष्टि की हर एक चीज आपसे बात करने लगती है। ठीक उसी प्रकार से हंस जो भी बोल रहे थे वो मानव बोली के रूप में राजा उसको जान पा रहा था।
तो पहले हंस ने दूसरे हंस को कहा कि देखो, वो देखो राजा जानश्रुति, जिसकी जो आभा है वो सूर्य नारायण भगवान की तरह ही चमक रही है, पूरे वातावरण को चकाचौंध कर रही है। जब पहले हंस ने ऐसा कहा तो दूसरा हंस बोला, बात तो सही है, राजा का जो आभा मंडल है, उसकी जो ऊर्जा है, वो आसपास कितनी लालिमा बिखेर रही है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि राजा इतना परोपकारी है, इतना दानी है, इसीलिए वो ऊर्जावान भी है। पर इसका जो आभा मंडल है वो महात्मा raikva जैसा नहीं है, क्योंकि महात्मा raikva का जो आभा मंडल है वो तो सूर्य नारायण भगवान से भी बड़ा है। राजा जानश्रुति के आभा मंडल को तो तुम देख सकते हो, पर महात्मा raikva के आभा मंडल को तो देखने की तुम चेष्टा भी नहीं कर सकते। तुम्हारी आंखें चुंधिया जाएंगी। दूसरे हंस के शब्दों को सुनकर पहला हंस बोला, अरे मैं तो महात्मा raikva को जानता ही नहीं। दूसरा हंस फिर से बोला और कहा कि अगर मुझे महात्मा raikva के बारे में तुम्हें बताना हो तो मैं कहूंगा कि सृष्टि में जितना भी शुभ होता है, जितनी भी सेवा होती है, चाहे कोई भी करे, उसका सारा फल महात्मा raikva की झोली में डलता है। सृष्टि में सारा कोई भी शुभ करे और उस शुभता का सारा फल महात्मा raikva को मिले, ऐसा कैसे हो सकता है? पहला हंस बोला। तो दूसरे हंस ने कहा कि मैं तुम्हें एक उदाहरण से समझाता हूं। जैसे जुआ खेलने वाला व्यक्ति जब चौसर को फेंकता है तो चौसर के जो ऊपर के भाग के बाकी तीनों भाग होते हैं, दाएं बाएं और नीचे का भाग, वो सारे भाग ही ऊपर के भाग के अंतर्गत हो जाते हैं। यानी कि जो ऊपर आया है वही मान्य हो जाता है। ठीक उसी प्रकार से सृष्टि में जितना भी शुभ होता है वो सारा शुभ महात्मा raikva के अंतर्गत आ जाता है।
और हो भी क्यों ना, क्योंकि उनकी सेवा है ही इतनी पवित्र, वो है ही इतनी निस्वार्थ कि पूरी सृष्टि का जो अच्छा कर्म है वो सारा ही उनके शुभ फल के अंतर्गत आ जाता है। तो हंसों की ये सारी वार्तालाप महाराज जानश्रुति सुन रहे थे। अब सुना तो कान एकदम से खड़े हो गए, मन विचलित होने लगा। कौन है ये महात्मा raikva जिनको मैं नहीं जानता? क्योंकि मेरे राज्य में तो इतने मुनि आते हैं, इतने साधु संत आते हैं, मैं सबके खान पान की व्यवस्था रखता हूँ, सबका ध्यान रखता हूँ, आराम का ध्यान रखता हूँ, पर इस महात्मा को तो मैं मिला ही नहीं। कौन है ये? मुझे इनके बारे में जानना है। संध्या से रात हुई, राजा अपने बिस्तर पर गया। शरीर तो शांत हुआ, पर मन इसी सोच में उलझा रहा, कौन है महात्मा raikva, मुझे उनसे मिलना है। फिर सुबह हुई और राजा के महल में भाट का आना हुआ। भाट यानी कि वो व्यक्ति जो गाना गाकर राजा को जगाते हैं। भाट आया, उसने गाना गाया, कहा, हे राजा, हे परोपकारी राजा, हम सबका ध्यान रखने वाले राजा, उठो, सुबह हो गई है। पर राजा आज जब भाट ने ये कहा तो सुनकर उसे अच्छा नहीं लगा, उसे बीच में ही चुप करा दिया। फिर अपने सारथी को बुलाया। सारथी को बुलाकर कहा कि मुझे महात्मा raikva के बारे में जानना है, क्या तुम जाओगे उसे ढूंढने के लिए? एक उदार और दयालु राजा का आदेश कैसे ना माने सारथी। बद्ध हो गया कि मैं जाऊंगा और महात्मा raikva का पता लगाऊंगा। दूर दूर गया, इधर से उधर, पूर्व से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, पर महात्मा raikva का कुछ भी पता नहीं चला। थक हार कर एक जगह पर विश्राम करने के लिए बैठा।
बाजार लगा हुआ था, हर जगह से आवाजें आ रही थी। धोबी कपड़े धो रहा, उधर कोई कुछ फल सब्जी बेच रहा, कोई उधर भजिया तल रहा और सबकी आवाजें उसके कानों में जा रही। थक हार कर जब वो विश्राम कर रहा था, इसी बाजार के बीच में से उसकी दृष्टि एक व्यक्ति पर गई, जो था तो बाजार में ही, पर बाजार से बिल्कुल भिन्न लग रहा था, जिसका आभा मंडल सारथी को अपनी तरफ खींच रहा था। और बैठा भी कैसे, ढांस लगाए हुए एक गाड़ी से, एक टांगे से। सारथी की इच्छा हुई कि उसके पास जाए और पूछे कि क्या वो महात्मा raikva है। ऐसा ही हुआ। सारथी उसके पास गया और देखा कि उस व्यक्ति के जो बाल हैं वो बिखरे हुए हैं, जो दाढ़ी है वो बनी नहीं हुई है, वो बैठा हुआ अपना पेट खुजला रहा है और किसी भी चीज़ की तरफ उसका ध्यान नहीं है। कपड़े भी फटे हुए हैं, गंदे हैं। तो उसने पूछा, क्या आप ही महात्मा raikva हैं? तो उस गाड़ी चलाने वाले ने एक क्षण मात्र के लिए अपनी दृष्टि को उठाकर सारथी की तरफ देखा और कहा, हाँ, मैं ही हूं raikva. बस इतना कहकर फिर से अपनी दृष्टि दूसरी ओर कर ली। अब raikva की जो ऊर्जा थी वो इतनी बड़ी थी, इतनी विशाल थी कि सारथी की हिम्मत ही नहीं हुई और कुछ कहने और पूछने की। पर इसी खुशी के साथ कि मुझे महात्मा raikva के बारे में पता चल गया, अब मैं जाकर राजा जानश्रुति को इसके बारे में बता सकता हूं। इतना कहकर वो वहां से चला गया। राजा के पास पहुंचा, राजा को बताया कि महात्मा raikva का पता चल गया है। तो देर किस बात की, अब राजा जानश्रुति महात्मा raikva से मिलने के लिए तैयारी करने लगे। छह सौ गायें, एक सुंदर रथ और रत्नों से जुड़ा हुआ एक हार लेकर उसके सामने प्रस्तुत हो गए। महात्मा raikva के पास जाकर राजा जानश्रुति बोले, हे महात्मा, मैं जानश्रुति का पौत्र जानश्रुति हूं।
और ये जो छह सौ गायें हैं, ये जो सुंदर रथ है और रत्नों से जुड़ा हुआ जो ये हार है, मैं ये आपके लिए लाया हूं, क्योंकि मेरे राज्य में सब जो साधु संत हैं मैं उन सब का ध्यान रखता हूं। तो अब से आपको अपना पुराना टांगा या पुरानी गाड़ी लेकर जाने की आवश्यकता नहीं है। ये नया रथ आपके लिए है। कृपया करके मुझे उस देवता के बारे में बताएं जिसकी उपासना में आप जुड़े हुए हैं। तो राजा जानश्रुति के यह शब्दों को सुनकर महात्मा raikva को गुस्सा आ गया और उन्होंने कहा, शूद्र, ये गायें, ये रथ और ये रत्नों से भरा हुआ हार, ये सब तू अपने पास ही रख। मेरे लिए तो मेरा ये टूटा हुआ रथ ही काफी है। अब जब राजा जानश्रुति ने यह शब्द सुने तो वो ठंडा पड़ गया, घबराने लगा कि मैंने क्या ऐसी गलती कर दी जिसके कारण raikva मुझसे नाराज हो गए हैं, गुस्सा हो गए हैं। उपदेश के बदले में मैं जो भी उन्हें दे रहा हूं, कहीं वो कम तो नहीं। ऐसे विचार उसके अंदर उठने लगे। ज्यादा शब्द नहीं मिले तो वहां से विनम्रतापूर्वक नमन करके वो चलता बना। तो क्यों कहा राजा जानश्रुति को शूद्र? वो तो राजा है, वो तो सबकी सेवा करता है। शूद्र इसलिए कहा क्योंकि जिस प्रकार से वो raikva की सेवा करना चाहता है वो निस्वार्थ नहीं है, उसमें से अहंकार की बू आ रही है। अब राजा अपने महल पहुंचा, सोचने लगा कि गलती कहां हुई और दुख अंदर और बढ़ने लगा। फिर सोचा कि अगर कोई मेरे दुख का निवारण कर सकता है तो वो महात्मा raikva ही हैं। फिर अगले दिन सुबह अपने नित्य कर्म करने के बाद फिर से महात्मा raikva के पास पहुंचा। इस बार हजार गायें, रथ, रत्नों से जुड़ा हुआ हार और अपनी बेटी उसके पास लेकर पहुंचा। विनम्रतापूर्वक raikva के सामने हाथ जोड़े और कहा कि ये सब आपके लिए, केवल ये ही नहीं, हमारे राज्य के आसपास जो लगभग बीस गांव हैं वो भी आपके।
ना ही केवल इतना, जो मेरी कन्या है कृपया आप उसे भी अपनी धर्म पत्नी के रूप में स्वीकार कीजिए और मुझ पर कृपा कीजिए कि मुझे उपदेश दें, उस देवता के बारे में बताएं जिसकी आप उपासना करते हैं, क्योंकि मेरी दुविधा का अंत तो और कोई नहीं, केवल आपके पास ही है। मेरे पास जो भी बहुमूल्य था, जिसको मैं बहुमूल्य समझता हूं, वो मैं सब आपके लिए लाया हूं, आपकी सेवा में आया हूं और सेवा में आने के लिए खाली हाथ नहीं आना चाहता था, इसीलिए ये सब कुछ लाया हूं। अब जब raikva ने राजा जानश्रुति के यह शब्द सुने तो थोड़ा उनकी तरफ दृष्टि डालकर उन्होंने देखना चाहा और कहा, हे राजा, ये जो गायें, रथ, अपनी कन्या, ये सब चीजें जो तू मेरे लिए लेकर आया है, क्या तू इन चीजों से मुझे खरीदना चाहता है? ज्ञान को खरीदना चाहता है? इन सब वस्तुओं का मूल्य है और ये अशाश्वत हैं, यानी कि कुछ समय के लिए रहेंगी, उसके बाद नहीं रहेंगी। और इन सब अशाश्वत चीजों से क्या तू वो लेना चाहता है जो नित्य है, जो शाश्वत है? अब जब राजा जानश्रुति ने यह शब्द सुने, फिर से उसका मन विचलित होने लगा, वो घबराने लगा। घबराहट के मारे उसका गला सूखने लगा। अब क्या करूं? महात्मा raikva से बोला, मैंने किसी बुरी भावना से प्रेरित होकर यह अपराध नहीं किया है। मेरी आंखों के आगे जो अज्ञान का पर्दा आ गया था, उससे हटाने के लिए मैं आपके पास आया हूं और आज आपके शब्द सुनकर मुझे पता चला है कि मैं कितना अज्ञानी था अब तक। महात्मा raikva ने जब जानश्रुति के यह शब्द सुने, अब उनके भीतर धीरे धीरे दया आने लगी। जानश्रुति से कहा, हे राजा, ज्ञान का कोई मोल नहीं। ज्ञान को अगर तू पाना चाहता है तो अपनी सारी वस्तु विशेष जिसको तू खुद का समझता है उसको बाहर रख, फिर ज्ञान को ले। जैसे क्षीर सागर में भगवान नारायण बसते हैं, ठीक उसी प्रकार से अपने मन को क्षीर सागर बना, अर्थात शुद्ध कर, फिर ही उसके अंदर तुझे भगवान का दर्शन होगा, आत्मा का दर्शन होगा। Mahatma Raikva के यह शब्द सुनकर जानश्रुति की आंखों से अश्रु बहने लगे, उसका हृदय खुलने लगा। अब जब वो अधिकारी बन चुका था तो Mahatma Raikva से ज्ञान अर्जित किया। Mahatma Raikva ने उसे ध्यान की एक विधि सिखाई। राजा जानश्रुति रोज उस ध्यान की विधि को करने लगा। धीरे धीरे उसके भीतर भी वो शक्ति और विकसित होने लगी। राजा जानश्रुति ने अपने राज्यपालों को, मिनिस्टर्स को और बहुत सारे राज्य के कार्यकर्ताओं को वो ध्यान सिखाया और कहा कि आप भी इस ध्यान को और आगे सिखाओ। ऐसे करते करते उसका जो राज्य था, पहले सुखी तो था ही, पर अब संतोषी भी बनने लगा। हर जगह आनंद फैलने लगा। तो दोस्तों, क्या सिखाती है हमें राजा जानश्रुति की यह कहानी? यह कहानी हमें सिखाती है कि सेवा करो, दान करो, दयालु बनो, पर ज्ञान को भी अर्जित करो। क्योंकि अगर केवल अगर आप सेवा करते रहेंगे तो उसको करके आपको आंतरिक संतोष नहीं मिलेगा। आंतरिक संतोष पाना है तो सेवा के साथ ज्ञान को भी जोड़ना होगा। ज्ञान क्या है? ज्ञान वो जो हमें भेद बताए नश्वर और नित्य में। ज्ञान वो जो हमें बताए हमारा वास्तविक स्वरूप। जब हम अपने वास्तविक स्वरूप को जानकर सेवा करते हैं तो सेवा का जो स्वाद होता है, आनंद होता है, वो सर्वोपरि होता है। बल्कि मैं ये कहूं, हमारा हर कार्य हमें आंतरिक तृप्ति देता है। वो आंतरिक तृप्ति जिसे पाने के लिए मैं, आप और हम सब इस धरती पर आए हैं। हरिओम तत्सत।
pmc hindi बदले जीवन, बदले जीवन, घर घर में सत्य का दर्शन, सत्य दर्शन।